साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। और यहाँ पर आपके ASRB की वेबसाइट पे जब आप विजिट करेंगे तो जैसा कि आपको पता है, इस चैनल के माध्यम से आपको बता दिया गया था कि ARS का फॉर्म आने वाला था, जो कि आपका एक डिफरेंट एग्जाम है जहाँ पे आपका सीधा साइंटिस्ट का रिक्रूटमेंट के लिए एग्रीकल्चर में एग्जाम होता है। तो पहले ये फॉर्म जो था वो 5 तारीख को आपका लिंक एक्टिव होना था, 4 तारीख को, बट किसी कारणवश जो है वो ये फॉर्म अभी नहीं एक्टिव हो पाया है। तो जब आप इस वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो यहाँ पे लेटेस्ट न्यूज़ के कॉलम में आपको देखने को मिलेगा notice regarding submission of the online application for ARS। तो पर्टिकुलर जब आप इस लिंक को आप ओपन करेंगे तो इस तरीके से आपको ये नोटिस देखने को मिलेगी, जो कि आपकी 4 जुलाई की नोटिस है। और यहाँ पे ये बोला गया है कि कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रीजंस की वजह से जो आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो अभी आपका स्टार्ट नहीं हो पाया है, और वो आपका जो कि 5 जुलाई को होना था और 26 जुलाई तक ये प्रक्रिया चलनी थी, लेकिन अब इसको सब रीशेड्यूल कर दिया गया है। तो यानी कि अब 30 अगस्त से ये फॉर्म आपका एक्टिव होगा और लास्ट डेट जो होगी वो 20 सितंबर होगी, ठीक है। और यहाँ से एक चीज और समझते जाइएगा, अभी आपका ASRB NET का भी रिजल्ट आपका नहीं आ रहा है, तो मुझे शायद कुछ ऐसा लग रहा है कि कुछ इनके तरफ से टेक्निकल इश्यूज हैं, मतलब जहां से इनका कोलैबोरेशन है एग्जाम वगैरह कंडक्ट कराने का, वो चीजें शायद नहीं हो पा रही हैं। इसी वजह से इन्होंने यहाँ पे एक notification भी चल रहा है, request for bid for pre examination, online computer based examination, post examination processing work for ASRB। तो मुझे शायद ऐसा लग रहा है कि ये जो इनका जिस भी टेक्नोलॉजी से या जिस भी कंपनी से इनका एग्जाम कंडक्ट कराने की जिम्मेदारियां थी, वो चीजें शायद थोड़ा सा लैक हुआ है, इसी वजह से आपका ASRB का भी रिजल्ट अभी डिले हो रहा है और आपका ये पर्टिकुलर एग्जाम भी आपका डिले हुआ है। तो एक आपका मैं कह सकता हूं कि एक आपका हिंट है कि शायद इस वजह से मे भी एक पॉसिबल रीजन हो सकता है। तो अगर आप ARS की वेट कर रहे थे एप्लीकेशन पोर्टल का, तो वहां पे अब आपकी ये इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो आपको दे दी गई है। तो आशा है कि यहाँ तक आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। इस चैनल पे जुड़े रहिए ताकि किसी भी तरीके की कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो आप तक साझा किया जा सके। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.